Hello civil engineers, welcome back to the lecture. So last वाले लेक्चर्स में हमने uh, सारे चीज देखा है कि पोजोलाना कैसे क्या कैसे काम किया जाता है, राइट? एंड uh, किस तरह से हमें उसको समझना है और रिएक्शन क्या होता है, हर एक चीज हमने देखा है, राइट? तो हमें इसका भी uh, मतलब समझ में आ गया। अभी मिनरल एडमिक्सचर कहाँ पे यूज करेंगे? मिनरल एडमिक्सचर कुछ और नहीं, वही पोजोलोनास होते हैं, ठीक है? जैसे fly ash, GGBS, silica fume, metakaolin, ये सारे अपने पोजोलोनास है जिसको हम यूज करेंगे अपने सीमेंट के साथ, ठीक है। अब नेक्स्ट एक और क्वेश्चन आएगा कि Segregation क्या है। इसका मैंने ऑलरेडी आपको इन डिटेल मैंने एक्सप्लेन किया है मेरे साइट इंजीनियर के कोर्स में। फिर यहाँ पे मैं आपको ऊपर ऊपर समझा दूंगा। This also interview question, ठीक है। What is segregation? Segregation is nothing but the separation of the coarser material और या the separation of the coarser particle from the finer particle is called as segregation. अगर आपके concrete में, अगर आपके फाइन जो coarser material like coarse aggregate वो नीचे रह जाएगा, फिर जो फाइनर रहेंगे जैसे पानी होगा वो ऊपर आ जाएगा। जब इस तरह से फिनोमेना होगा we call it as a segregation, ठीक है। What is the reasons behind it? Segregation कैसे होगा? अगर आप प्रॉपर मिक्सिंग नहीं करोगे करोगे आपके concrete का, that is a one reason. Second क्या रीजन है? जब आप concrete को पोर करोगे, uh, अगर आपका height of pour is more than 1.5 metre तब भी आपका Segregation होगा। Okay, this are the two reasons of segregation. फिर जब जब आप concrete को पोर करोगे फुटिंग में, कॉलम में, अगर आप ज्यादा वाइब्रेशन करोगे वाइब्रेटर के थ्रू, फिर क्या होगा, इस तरह से एक स्ट्रक्चर बन जाएगा which is called is honeycombing. Again वो Segregation का रिजल्ट है। अगर Segregation हो जाएगा ऑब्वियसली वहां पे हनीकोमिंग्स आ जाएंगे, ठीक है। तो आपको ऐसा एक्सप्लेन करना है। मैंने आपको इन मोर डिटेल में अपने जो साइट इंजीनियर का कोर्स है वहां पे मैंने आपको एक्सप्लेन किया, ठीक है। या फिर आता है what is bleeding. तो bleeding is known as water gain. मतलब अगर आप जब आप concrete बनाओगे, अगर आप उसमें ज्यादा पानी ऐड करोगे, जब आप पूरा फिनिशिंग करोगे ना पानी का, तो ऊपर इस तरह से पानी का लेयर नजर आएगा आपको। फॉर एग्जाम्पल यहाँ पे देखो एक पूरा पानी का लेयर है, यहाँ पे भी पानी का लेयर है, यहाँ पे भी एक पानी का लेयर है, और यहाँ पे this is called as bleeding. Okay, जैसे अगर मैं यहाँ पे कट करूँ तो यहाँ पे अपना खून बाहर निकल के आएगा, तो आ, क्या हो रहा है वहाँ पे Bleeding हो रहा है। तो in the same way concrete में भी Bleeding होगा, पर, पर यहाँ पे खून नहीं आएगा, बस पानी ऊपर आ जाएगा। Why this things happen? Because जितने भी अपने लाइटर मटेरियल है वो ऊपर आ जाएंगे। और इस Bleeding के साथ ना यहाँ पे एक और टर्म है, अगर पानी के साथ अगर थोड़ा भी सीमेंट का स्लरी भी ऊपर आ जाएगा, it is called as latines. तो यहाँ पे एक वर्ड है लेटाइंस, उसको हम देखेंगे whether it is mentioned here और नॉट. तो वैसे कुछ नहीं लिखा है यहाँ पे, हाँ चलो कोई प्रॉब्लम नहीं। अगर देखो इसके साथ एक और चीज भी which is called as latines, मैं यहाँ पे लिखूंगा what is latines.
Laitance. Okay, laitance मतलब क्या है, पानी तो रहेगा, वाटर के साथ अगर सीमेंट का स्लरी भी आएगा, सीमेंट भी ऊपर आ जाएगा ना, तो यहाँ पे जैसे सीमेंट सीमेंट दिखेगा आपको, इस that is called as laitance. ठीक है, चलो अब इसको एक बार जल्दी से पढ़ लेंगे। The process of rise of water along with the cement particles to the surface of a freshly laid concrete is called as bleeding. Bleeding is the undesirable properties of concrete. अब इस ये क्यों होगा, Bleeding क्यों होगा? अगेन सेम रीजन, अगर आप प्रॉपर सही से मिक्सिंग नहीं करोगे तब Bleeding होगा, अगर आप बहुत ज्यादा पानी ऐड करोगे तब भी Bleeding होगा। So will see the reasons. It is because more water is present than necessary for the cement paste to lubricate the aggregate particles and the solid constituents of the mix are not able to hold all the mixing water when they settle down. मतलब जब आप ना जरूरत से ज्यादा पानी ऐड करोगे, जितना पानी आपको ऐड करना है तो उतना ही ऐड करना है। अगर आप ज्यादा पानी ऐड करोगे तो क्या होगा, जो एक्सेस पानी होगा, क्योंकि पानी का जो स्पेसिफिक ग्रेविटी है वो थोड़ा ज्यादा है in comparison to the coarse aggregate, fine aggregate, तो लाइटर मटेरियल ऑब्वियसली ऊपर आ जाएगा, तो इसलिए आपका पानी ऊपर आएगा। ठीक है, Thus the water rises up and appears on the surface of the compacted concrete. Sometimes a finer particle such as cement is also carried with the rising water. So this is called as laitance. Sometimes a finer particle such as cement is also carried with the rising water. ये आपका laitance हो जाएगा। ठीक है, the water trapped by the superimposed concrete results in porous, weak and non-durable concrete. तो इससे क्या हो जाएगा, जब ये पानी ऊपर आ गया तो थोड़े टाइम के बाद ये पानी आपका इवेपोरेट हो जाएगा। जैसे ये पानी इवेपोरेट हो जाएगा फिर वहां पे क्या होगा, वॉइड्स क्रिएट हो जाएगा, फिर वहां पे क्रैक्स डेवलप हो जाएंगे। ठीक है, if the rising water is trapped on the underside of the reinforcement, then a zone of poor bond is created. This water forms voids on evaporation and makes the concrete weaker. अगर ये जो पानी यहाँ पे एक्सेस पानी है, अगर मान लो वो आपका जो reinforcement है, अगर reinforcement के अंदर अगर वो ट्रैप हो जाएगा और जब वो इवेपोरेट होगा तो क्या हो जाएगा, वो वहां पे पूरा एक वाइड बन जाएगा। इसकी वजह से क्या होगा, आपका जो कंक्रीट का जो स्ट्रेंथ है या आपका कंक्रीट है वीक बन जाता है। तो इसलिए जब हम कंक्रीटिंग करते हैं ना, अगर इस तरह से पानी ऊपर हमें नजर आएगा तो हमें क्या करना है, उसको निकालना पड़ेगा। तो इसे फ्लोटिंग करके, ओके, जो मेसन है उसको बोल के जो एक्सेस पानी है उसको हम वहां से हटाएंगे। तो अगर आ गए तो उसको ऐसा हटाएंगे। तो अगर इसको अवॉइड करना है तो आप सही से पानी ऐड करेंगे, सही से मिक्सिंग करेंगे, तब जाके ये सब प्रॉब्लम नहीं आएगा। ठीक है, तो this is understood, या we understood what is segregation, we understood what is segregation, we understood what is bleeding. बस इसको याद रखना, इंटरव्यू में आपको ये भी क्वेश्चन पूछा जाएगा कि Segregation क्या है, what is honeycombing, what is bleeding. So this is how you are supposed to answer that. Okay, ठीक है। So I hope you have enjoyed my lecture up to here, you got an idea कि Segregation क्या होता है, Bleeding क्या होता है। आगे और भी हम क्वेश्चंस को देख लेंगे so that we get an idea. So will see you back in the next lecture. Thank you.